हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे एक नए व्लॉग में और आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे ही होना चाहिए फ्रेंड्स। और आज दिन है शुक्रवार और अभी सुबह के बज रहे हैं चार बज के पचपन मिनट और बस मैं यहाँ उठ के अपना झाड़ू, सॉरी झाड़ू बोल रही हूँ, मतलब खिड़की और पर्दे वगैरह मैंने खोल दिए हैं, सारे दरवाजे भी खोल दिए, बस मेन डोर को नहीं खोलती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि शहरों में ना क्या होता है कि अपना सेफ्टी का भी ध्यान रखना होता है। और बाहर का व्यू दिखा रही थी तो काफ़ी अंधेरा दिख रहा था और काफ़ी सन्नाटा भी छाया हुआ है, बस दो ही लोग वॉक कर रहे थे। और उसके बाद में क्या होता है ना, जैसे उठते बराबर मैं घर के काम में नहीं लगती हूँ, थोड़ा सा एक बार बालकनी में आती हूँ, जिससे कि तो जो एक सुबह की जो ठंडी हवा है ना वो ले लेती हूँ। और उससे क्या होता है ना, जो हमारे अंदर का आलस होता है ना वो दूर हट जाता है। और जो सुबह की चिड़िया की जो चहकाट होती है ना वो सुन के ना एक पॉजिटिविटी मिलती है। और कहते हैं ना कि कभी भी ना जब हम सो के उठते हैं ना तो चिड़िया की चहकाट की आवाज़ हमें डेली सुननी चाहिए और सूरज निकलने से पहले बिस्तर को छोड़ देना चाहिए। सूरज निकलने के बाद में ना, मतलब सूरज निकलने के बाद तक हमें बिस्तर पे नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। और चलिए, मैं तो डेली खैर उठ ही जाती हूँ, कभी सूरज निकलने से पहले ही हमारा डेली उठना होता है क्योंकि बच्चों को टिफ़िन वगैरह हस्बैंड को भेजना होता है तो। लेकिन जैसे किसी और के लिए भी होता है फ्रेंड्स कि ऐसे कभी नहीं करना चाहिए। और बस मैं अंदर झाड़ू वगैरह लगा ली थी और अब आ गई हूँ मेन डोर के सामने झाड़ू लगाने के लिए। तो इससे पहले ना मेन डोर के सामने जैसे मैं ना थोड़ा देर से लगाया करती थी खाना वाना बनाने के बाद, और ये जब ऑफिस चले जाते थे उसके बाद में। लेकिन अब जैसे ना आ, गर्मी अब इतना है नहीं और मौसम काफ़ी थोड़ा चेंज हो गया है तो धूल मिट्टी भी इतना नहीं हो रहा है, इसलिए मैं सोची कि चलिए आज से थोड़ा सा अपना ये जो बाहर का रूटीन है वो चेंज कर लेते हैं। नहीं तो क्या होता था ना, गर्मियों में जैसे लगाते थे ना झाड़ू तो काफ़ी धूल मिट्टी फिर उड़ने लगता है, फिर किचन में खाना वगैरह बनाना होता है, फिर बाहर का करने के बाद में ना मन नहीं करता था। लेकिन अब धूल मिट्टी नहीं है ना तो मैं सोची कि चलिए आज से कर लेते हैं। और यहाँ झाड़ू पोछा मैंने कर दी थी और रंगोली वगैरह यहाँ पे मैं डाल दूँगी। और हमारे यहाँ का रीति रिवाज है फ्रेंड्स कि बाहर जैसे ना मेन डोर के सामने मैं ना साफ़ सफाई करने के बाद में रंगोली डालती ही है, तो वही रीति रिवाज है। मैं डालती थी, थोड़ा लेट से डालती थी, पर आज से मेरा जो मॉर्निंग का रूटीन है वो चेंज हो गया है बाहर के लिए। और आज मैं बच्चों के लिए बना रही, मतलब सभी के लिए छोले की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो बस यहाँ पे प्याज वगैरह और लहसुन, अदरक और जीरा को मैंने भुनने के लिए डाल दिए हैं। और यहाँ पे बादाम भी छिल के रख दी हूँ फ्रेंड्स, और आटा गून के रख दी हूँ। और आटा में ना कभी भी अपने उंगलियों का निशान ज़रूर छोड़ना चाहिए क्योंकि आटा को प्लेन रखना नहीं चाहिए, ऐसे बड़े कहते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे पेस्ट वगैरह तैयार हो गया था, तो अब यहाँ पे हम बना लेंगे सब्जी छोले की। तो सबसे पहले तो मैंने पेस्ट को डाल दिए हैं और उनको अच्छी तरह से भुनने के बाद में हल्दी, नमक, मिर्ची और धनिया पाउडर डालने के बाद में यहाँ पे ना टमाटर मैंने डाल दी हूँ और थोड़ा सा छोले मसाले थे फ्रेंड्स तो वो डाल दी। वैसे तो हम लोग नहीं लाते हैं, पर ये इस बार लेके आए थे तो बस वो डाल दी हूँ। और पता है फ्रेंड्स इस बार क्या हुआ ना कि जैसे ना छोले मैंने कुछ ज़्यादा ही भिगा दिए थे तो कुछ ज़्यादा होने की वजह से ना मुझे यहाँ पे दूसरी कढ़ाई में पलटनी पड़ी, क्योंकि ज़्यादा ही बन गया था सब्ज़ी। और बस एक तरफ़ मैंने छोले की सब्ज़ी को रख दी हूँ कढ़ाई में और दूसरी तरफ़ यहाँ पे मैं रोटी बना लूँगी। और आज ना जैसे पूरी बच्चों को छोले के साथ में पूरी पसंद है, पर आज मैं पूरी नहीं बनाऊँगी क्योंकि बेटे का ना गला काफ़ी ख़राब हो रखा है। तो अगर मैं एक को रोटी, एक को पूरी दूँगी तो वो भी मुझे अच्छा नहीं लगेगा तो सभी के लिए बस रोटी ही बन रहा है। तो यहाँ पे अभी तो पहले मैं बेटी के लिए ही रोटी बना दूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि उसका आज एग्ज़ाम है तो उसे जाना है तो सबसे पहले यहाँ उसको नाश्ता दे दूँगी। तो अभी सिर्फ़ उसी को मैंने तैयार करके दे दी हूँ दो रोटी और छोले के साथ में बच्चे अच्छे से खा भी लेते हैं क्योंकि बच्चों का होता है फेवरेट। तो यहाँ पे चलिए उसको दे देती हूँ मैं नाश्ता। आप लोग भी आ जाइए गर्मा गर्म नाश्ता के साथ में, छोले और रोटी के साथ में और यहाँ पे मैं रख दी हूँ। और फिर बेटी ने कहा कि मम्मा मुझे थोड़ा सा ना मखानी और काजू को फ्राई करके दे दो तो बस मैं वही यहाँ पे फ्राई कर रही थी। तो मखानी और काजू उसके टिफ़िन में डाल दूँगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप पहली बार मेरे वीडियो पे आते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों तक आ सके। और फ्रेंड्स, साथ में लाइक करना ना भूलिएगा। तो बेटी जा चुकी थी और उसके बाद में ना मेरे पास में टाइम बचता है क्योंकि हस्बैंड तो आठ बजे ऑफिस जाते हैं। तो जो मेरे पास में पौन घंटे का जो टाइम होता है वो उसमें मैं ना अपने घर के जैसे कि बेड वगैरह को मैं साफ़ कर देती हूँ। क्योंकि टाइम को बर्बाद ना करते हुए ऐसा लगता है ना कि घर का काम फटाफट निपटा ले, क्योंकि एक बार अगर हम घर का काम अच्छे से टाइम पे कर लेते हैं ना तो हमारा जो नाश्ता का रूटीन होता है, पूजा पाठ का जो रूटीन होता है ना, वो बहुत अच्छे से टाइम पे हो जाता है। नहीं तो अगर एक बार अगर हम ढील छोड़ देंगे ना काम में तो फिर काम जल्दी से ख़त्म नहीं हो पाता है। तो जो मेरे पास में टाइम बचता है ना बच्चे के जाने के बाद में तो उसमें यहाँ मैं बेड वगैरह क्लीन कर लेती हूँ। और किचन में जो बर्तन रखे थे ना, जैसे कुकर वगैरह छोले बॉईल किए थे तो और बेटी के नाश्ता वगैरह का तो बस मैंने उसे भी साफ़ कर दिए थे। और यहाँ पे बस मैंने आ, मतलब ना बेड वगैरह क्लीन हो गया था और उसके बाद में ना हस्बैंड जी को भी मतलब टिफ़िन वगैरह दे दिए थे ब्रेकफास्ट वगैरह। और उनके जाने के बाद में फिर यहाँ पे मेरा जो काम है अपना चालू होता है तो यहाँ झाड़ू वगैरह पूरे घर को लगा लूँगी। तो बेडरूम की तरफ़ से मैंने झाड़ू वगैरह लगा लिए थे। और यहाँ पे ना देखिए पर्दे के पीछे ना काफ़ी थोड़ी बहुत जैसे मिट्टी जमा हो जाती है हल्के हल्के तो उन्हें भी मैं थोड़ा सा झाड़ लूँगी। और टेबल को भी उठा उठा के झाड़ती हूँ फ्रेंड्स, जैसे ना पता है फ्रेंड्स बाल झड़ते हैं ना तो एक दो बाल ना पता है टेबल के नीचे भी जैसे टेबल के पैरों के नीचे ना दब जाते हैं। तो यहाँ से भी सारा मुझे उठा उठा के झाड़ना होता है और यहाँ पे देखिए अब हो गया था मेरा पूरा झाड़ू वगैरह लगा के तो बस अब मैं बालकनी वगैरह धो लूँगी।
तो यही है फ्रेंड्स कि अगर देखिए जो मेरा सुबह का जो टाइम होता है ना, मैं बस उठ के ना एक कप चाय के साथ में ही अपना थोड़ा पाँच दस मिनट निकालती हूँ, नहीं तो कंटिन्यू मेरा काम चलता है। और जब अगर हम कंटिन्यू काम करते हैं ना तो फिक्स है कि टाइम पे काम काम कंप्लीट होना ही है। और पता है क्या है, जैसे बच्चे ना एग्ज़ाम दे के ना फट से आ जाते हैं। अभी जैसे बेटी ना साढ़े ग्यारह तक पहुँच जाएगी और फिर उसको आने के बाद में लग जाती है भूख। अब वह वैसे तो बच्चे फ्रेंड्स जैसे बाहर से कोई भी आता है ना तो उन्हें भूख ही लगती है और फिर सोचते हैं कि घर में जाके कुछ ना कुछ फट से खा लेंगे। तो मैं सोचती ना कि उनके आने से पहले ना फटाफट मैं खाना रेडी करके रखूँ। वैसे तो सब्ज़ी मेरी सुबह बनी हुई रहती है, पर मुझे रोटी तो बनाना ही होता है ना, तो अगर हमारा काम जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा तो उनको टाइम पे हम खाना भी दे सकते हैं। और फिर जैसे खाना वाना खा के ना थोड़ा सा रेस्ट वगैरह कर लेती है। तो खाना वगैरह हो जाए ना उसके बाद में थोड़ा सा बच्चे रेस्ट कर लेते हैं। एकदम से स्कूल से आते बराबर खाना खा के पढ़ाई करने नहीं बिठाती हूँ, थोड़ा सा सो जाते हैं ना तो उससे थोड़ा उनका माइंड भी फ्रेश हो जाता है फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ बातें करते करते मेरा पूरा घर का पोछा लग चुका है और यहाँ फ़ैन वगैरह ऑन करके रखते हैं ना तो पोछा लगाने के बाद काफ़ी अच्छे से सूख जाता है। और यहाँ फुट मैट वगैरह मैं लगा दूँगी। तो बस फ्रेंड्स यही था मेरा आज का जो morning routine है। और साढ़े दस हो रहे थे, देख सकते हो घड़ी में दिखा रही हूँ मैं, सुबह के बस साढ़े दस हो रहे थे और मेरा काम कम्प्लीटली फाइनली पूरा मैंने कंप्लीट कर दी थी। और जैसे कि पर्दे वगैरह सुबह खोल के रखती हूँ ना तो झाड़ू पोछा तक खुला ही रहता है, फिर उसके बाद में मैं लगा देती हूँ। और फिर देखिए ये होता है ना फ्रेंड्स कि घर को अगर हम पूरी तरह से साफ़ सुथरा करते हैं ना तो खुद को देखने में ना एक पॉजिटिविटी मिलती है। और देखिए घर में ज़रूरी नहीं है कि कोई आएगा तभी हम साफ़ करेंगे, डेली अगर अपने घर को साफ़ करके रखो ना तो उससे क्या होता है ना हमें अच्छा भी लगता है और एक और पॉजिटिविटी भी मिलती है फ्रेंड्स। और चलिए मिलते हैं एक न्यू व्लॉग में, और अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। Bye bye.